देव भूमी को धामी ने बदल दिया योगी ने की धामी सरकार की तारी नमस्कार NMF News देख रहे हैं पूर मैं हूँ आपके साथ वागी शपांडे देव भूमी की दिशा और दिशा कितनी बदल रही है ये पूरा देश देख रहा है आज देव भूमी बदल रहा है आज परिटन के साथ साथ हमारे धार्मे के स्थलू का उधान लगातार हो रहा है और इसका अश्रेय उत्राखन के सियेम पुशकर सिंग धामी को जाता है 9 नवंबर 2000 में उत्राखन की स्थापना कीती अडल सरकार ने और 9 नवंबर को उत्राखन स्थापना दिवस मनाया गया इसी मौके पर प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी और योगी आदतनात ने खुद खुले मंच से धामी के देव भूमी की तारीफ की है आप भी सुनिये अभी दो दिन पहले ही प्रवासी उत्राखन सम्मेलन का भी सफल आयोजन हुआ है मुझे विश्वास है हमारे प्रवासी उत्राखन वासी राज्य की विकास यात्रा में ऐसे ही बड़ी भूमी का निभाते रहेंगे साथियों उत्राखन के लोगों को अपनी आशाओं और आकांशाओं को पुरा करने के लिए लंबे समय तक अलग राज्य के लिए प्रयास करना पड़ा था ये प्रयास तब पुरे हुए जब केंद्र में स्रद्धे अटल जी के नेत्रूत्व में बीजेपी के नेत्रूत्व में एंडिये की सरकार बनी मुझे खुशी है कि जिस सपने के साथ उत्राखन का गठन हुआ था वो हम सब साकार होते देख रहे हैं देव भूमी उत्राखन ने हम सभी को भाजपा को हमेशा खूप सारा प्यार दिया है अपनत्व दिया है भाजपा भी देव भूमी की सेवा की भावना से उत्राखन के विकास में कोई कोर कसर बाकी नहीं छोड़ रही है साथियों कुछ दिन पहले ही केदार नात मंदिर के कपाट बंद हुए है कुछ साल पहले बावा केदार के दर्सन के बाद उनके चरणों में बैठकर मैंने बड़े विश्वास से कहा था कि ये दसक उत्राखन का दसक होगा बीते वर्सों में उत्राखन ने मेरे इस विश्वास को सही साबित किया है तो सुना आपने मोधी ने भी देवभूमी को लेकर कहा है कि उत्राखन में पर्टन से जुड़े अवसरों को नई गती मिल रही है जिससे ना केवल इस्थानी युवाओं को अपने खर के पासी रोजगार के नए अवसर प्राप्त हो रहे है बलकि इससे प्रदेश की आर्थिकी को भी स्रदड़ता मिल रही है योगी ने भी धामी की तारिफ खुले मन्चसी की है योगी ने उत्राखन का नाम लेते हुए कहा कि किस सरे से उत्राखन देवभूमी बदल रहा है पहले का देवभूमी और अब के देवभूमी आप फर्क देखिए हमारे जुद्धार में कि स्थल है उनका कितना उत्थान हो रहा है आप भी योगी को सुनिये अपनी विरासत को एक नहीं उचाहित तक पहुंचाने के लिए आज उत्राकंद में बहुत सारे काले हो रहे हैं कहने जाओ सकता नहीं कि उत्राकंद के हमारे जो कवित्र धाम है बत्रिनाद, ये दानाद, गर्मोत्री, यम्मोत्री और अभी हमें जो जंच पे स्मिर्थिचिन जया गए जाड़ी स्वर धामता दिया गया और प्राचीन धामे पौरणे जामे पुद्राखन पहले एवल पूरी जंगी दिस्से पूरी स्टों जाता था यद्यपी पौरणी कालखन से ही वहां पर लोग सर्दा भाव के साथ जाते थे सभाव जए बड़ी महात्रावी दादे थे लेकिन एक समय उनका स्थान पूरिष्ट में ले लिया लेकिन आप जब बद्रीना ध्राम का पुर्द्धार हो रहा है कि राना ध्राम एक नए रूप में देश और दुनिया के सामने आ रहा है उत्राखण के अंदर जागिश्वर ध्राम में स्वेयर मारे दुना लंत्री जी ने जाकर के जाकिश्वर ध्राम के इस पौरानिक महत्कोतों देश और दुनिया के सामने रखा तो सौभाई पूर्द से आप उत्राखण में इस इस प्रिचोर टुनिचम के लिए जिसमें स प्रिचन के लिए लोग श्रधा भाव के साथ आते हैं यहां रोजगार स्रजन का एक बहुत बड़ा माथ्यम बनेगा आज देव भूमी कितना बदल गया है आज परिचन के साथ साथ देव भूमी में रोजगार बढ़ रहा है और दूसरे राग जो को इससे सीखने की जरुरत है लोगों ने भी देव भूमी को लेकर ट्वीट किया है इसके माध्यम से नदी के किनारे बसे लोगों की सुरक्षा सुनिश्चित होगी और बार जैसी आप दाओं के प्रभाव को भी कम किया जो सकेगा तो अब देव भूमी बदल रहा है दिशा भी बदल रही है नया रूप देव भूमी ली रहा है और एक समय आएगा कि सीम थामी राजु कोवेकास के मामले में पहले पायदान पर लाएंगे जिसके तारिफ देश नहीं बलकि दुनिया में भी होगी आपको भी लगता है कि देव भूमी बहुत बदल गया है तो अपनी रहा है इस वीडियो में कमेंट करकर जरूर रखिए इस वीडियो को जादा स्यादा शेयर कीजिए लाइक कीजिए और एनिमे फ्योस को सब्स्क्राइब कीजिए ठरी बास